देखिए Class-10th की एक्सरसाइज 7.2 का जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, क्वेश्चन में हमसे क्या बोला गया है, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है to conduct sports day activity. Sports day activity conduct कराने के लिए in your rectangular shaped school ground A B C D. यहाँ पर एक रेक्टेंगुलर शेप का जो है ना ग्राउंड है एक स्कूल का। Lines have been drawn with chalk powder at the distance of 1 metre each. या इस पर जो लाइन बनाई गई हैं, इस रेक्टेंगुलर जो फील्ड है, ग्राउंड है, इसमें जो लाइन बनाई गई हैं, लाइन खींची गई हैं, वो चौक पाउडर से खींची गई हैं और एक एक मीटर की डिस्टेंस पर खींची गई हैं। ठीक है, ये 1 मीटर, ये दूसरा 2 मीटर, ये 3, ये 4, इस तरीके से जो है 1 1 मीटर की डिस्टेंस पर ये लाइन जो है चौक से खींची गई हैं। ठीक है, आगे बोला गया है 100 flower pots have been placed at a distance of 1 metre from each other along A D. ये जो 100 फ्लावर पॉट्स हैं वो जो है एक दूसरे से एक एक मीटर की डिस्टेंस पर जो है रखे गए हैं। इसी तरीके से ऊपर को ये चलते चले जा रहे हैं, 1 मीटर की डिस्टेंस पर जो है इनको रखा गया है ए डी के अलोंग। ये ए डी है। आगे हमसे बोला गया है, ये फिगर में हमें बताया गया है, आगे बोला गया है Niharika runs 1/4 the distance A D on the second line and post a green flag. Niharika जो है दौड़ती है और one fourth, one fourth the distance A D, A D की 1/4 डिस्टेंस पर सेकेंड लाइन में वो जो है एक फ्लैग को जो है, ग्रीन फ्लैग को जो है गाड़ देती है। अब देखिए जो निहारिका है, निहारिका ने सेकेंड लाइन में, सबसे पहले अब हम इसके बेस पे कोऑर्डिनेट्स बनाएंगे। निहारिका जो है वो ये है, वो दूसरी लाइन में, तो ये एक्स एक्सीज है और ये क्या है, वाई एक्सीज है। तो दूसरी लाइन का मतलब, अ, एक्स जो है इसका वो कितना हो जाएगा 2। तो इसके लिए अगर कोऑर्डिनेट निकालें तो 2 दूसरी लाइन में, और इसका one by fourth, one fourth, one fourth किसका, इस ए डी का। तो ए डी का 1/4 अगर हम निकालें तो ये बताया गया है कि 100 फ्लावर पॉट्स हैं और एक एक मीटर पे जो है, एक एक मीटर की डिस्टेंस पर वो रखे गए हैं। तो अगर 100 फ्लावर पॉट्स हैं और उसका 1/4 अगर हम निकालें, 1/4 यानी वन बाई फोर से मल्टीप्लाई इसको कर दें तो कितना आ जाएगा 25। तो जो निहारिका है वो दूसरी लाइन में ए डी की तरफ 25 फ्लावर पॉट्स तक जो है चली जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर जब हमने 100 फ्लावर पॉट्स का ट्वेंटी वन बाई फोर निकाला तो कितने आ गए 25। तो ये यहाँ पर दूसरी लाइन में और ऊपर को 25 तक चली जाती है। तो ये इस निहारिका के कोऑर्डिनेट्स हो चुके हैं जहाँ पर इसने फ्लैग जो है ये गाड़ दिया है। Preeti runs one by, one by fifth the distance A D on the eighth line and post a red flag. और जो प्रीत है वो आठवीं लाइन में, यानी कि यहाँ से इस लाइन की सीध में one by one upon fifth, ठीक है, तो जितने यहाँ से यहाँ तक 100 फ्लावर पॉट्स हैं यहाँ पे दिखाए नहीं गए हैं ये, मगर हम इसको मानना पड़ेगा इसमें 100 फ्लावर पॉट्स रखे हैं। तो जो है ये आठवीं लाइन में ए डी के अलोंग जो है one by one upon fifth, one by one by five distance पर जो है ए डी की जो है ये भी प्रीत भी जो है फ्लैग को, रेड फ्लैग को गाड़ देती है। तो अगर हम इसके कोऑर्डिनेट्स बनाएंगे तो ये यहाँ पर ये एट है, तो एक्स इसका कितना हो जाएगा एट, और जब हम हंड्रेड फ्लावर पॉट का वन बाई फिफ्थ निकालेंगे तो कितना आ जाएगा वो ट्वेंटी, तो ये कितना आ जाएगा एट और ट्वेंटी। तो जो जहाँ पर प्रीत ने जो है जो फ्लैग को जो है गाड़ा है वो उसके कोऑर्डिनेट्स कितने आ चुके हैं एट कॉमा ट्वेंटी, और जहाँ निहारिका ने गाड़ा है उसको वो टू कॉमा ट्वेंटी फाइव आ चुके हैं। तो अब हमसे यहाँ पर बोला गया है आगे what is the distance between both the flag, तो दोनों फ्लैग के बीच की डिस्टेंस को हमें बताना है। तो यहाँ पर डिस्टेंस फॉर्मूला लगाएंगे और हम उन दोनों के बीच की डिस्टेंस को निकाल लेंगे। आगे हमसे बोला गया है if Rashmi has to post a blue flag, अगर रश्मि जो है ब्लू फ्लैग को पोस्ट करती है flag exactly half way between the line segment, अगर इस लाइन सेगमेंट के बिल्कुल मिड पर अगर जो है रश्मि एक फ्लैग को गाड़ दे ब्लू कलर के, तो where should she post her flag, तो उसका जो है फ्लैग कहाँ पर गड़ा होगा वो उसके कोऑर्डिनेट्स हमें बताने हैं। तो क्या करेंगे इस बेस पे मान लेंगे हमें जो हमने इसने जो है जो ब्लू फ्लैग गाड़ा वो यहाँ पर गाड़ा, ठीक है। तो मैं इसको ए मान लेता हूँ, इसको बी मान लेता हूँ, और जहाँ पर ब्लू फ्लैग गड़ा हुआ है उसको मैं पी मान लेता हूँ। तो अब हमें क्या करना है, पी के कोऑर्डिनेट्स भी निकालने हैं जहाँ पर रश्मि ने जो है फ्लैग को गाड़ा था, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो मैंने यहाँ पर ए माना है इसको जी मान लेता हूँ, ग्रीन फ्लैग की बात कर रहे थे, और ये जो दूसरा वाला था ये आ, ये इसका जो कलर था वो क्या था, वो रेड था, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पर आर मान लेता हूँ और ये ब्लू था तो इसको बी मान लेता हूँ, ठीक है। बी पॉइंट के हमें कोऑर्डिनेट्स निकालने पड़ेंगे और जी आर की डिस्टेंस निकालनी पड़ेगी, ठीक। तो अब हम इसको जो है सॉल्व करते हैं। अब देखिए जो चीज़ मैंने वहाँ पर बताई थी वो मैंने यहाँ पर पेपर पर लिख ली है। जी यानी ग्रीन वाले के कोऑर्डिनेट्स ये हैं और रेड वाले के कोऑर्डिनेट्स ये हैं, रेड फ्लैग के, और ब्लू ब्लू फ्लैग के कोऑर्डिनेट्स हमें निकालने हैं। तो सबसे पहले तो हमें डिस्टेंस निकालनी थी इन दोनों की कि जो ग्रीन वाला है और जो रेड वाला है उनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, ठीक है। तो उसके लिए हमें डिस्टेंस फॉर्मूले का यूज़ करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं ये कितना है, ये एक्स वन है, ये कितना है वाई वन है, और ये कितना है एक्स टू है, और ये कितना है हमारे पास वाई टू है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर डिस्टेंस निकालेंगे जी और आर की, यानी कि जी आर निकालेंगे। तो under root x two, x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. तो अंडर रूट एक्स टू की अगर हम बात करते हैं तो एट और माइनस एक्स वन कितना है टू का whole square plus y two कितना है ट्वेंटी माइनस वाई वन कितना है ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर। तो अंडर रूट के अंदर आठ में से दो गया छः का स्क्वायर और प्लस माइनस फाइव का स्क्वायर, ठीक है। तो अब अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो अंडर रूट सिक्स का square thirty six plus minus का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो छः पाँच ग्यारह कैरी वन थ्री और टू फाइव और one six, under root sixty one unit. तो इन दोनों फ्लैग के बीच की जो डिस्टेंस आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, under root sixty one unit, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पर लिख देंगे the distance, the distance between, between both the flags is equal to under root, under root sixty one unit, ठीक है। ये इसका आंसर आ जाएगा। अभी हमें इसका जो सेकंड पार्ट है उसको भी निकालना है। उसमें हमें क्या करना है, जो ये ब्लू वाला फ्लैग था इसके कोऑर्डिनेट्स हमें निकालने हैं, ठीक है। तो चलिए इसको कर लेते हैं। अब देखिए इसके कोऑर्डिनेट्स निकालने के लिए हमारे पास ये X one Y one X two Y two है, तो ये इन दोनों का मिड, मिड पॉइंट है। तो अब मिड पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालने के लिए मिड पॉइंट फार्मूला का यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर लिख लेंगे four point B, four point B. जब बी पॉइंट के लिए काम करेंगे तो ये एक्स वन तो टू रहा और एक्स टू कितना रहा एट और वाई वन कितना रहा ट्वेंटी फाइव, वाई टू कितना रहा ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ पर coordinates of, coordinates of B, B के कोऑर्डिनेट्स कितना आ जाएंगे, मिड पॉइंट फॉर्मूला से निकाल लेंगे, X one plus X two upon two comma Y one plus Y two upon two. X one कितना है टू प्लस एक्स टू कितना है एट और upon two comma Y one कितना है ट्वेंटी फाइव प्लस ट्वेंटी और अपॉन में टू, टू और एट कितना है टेन और अपॉन टू, ट्वेंटी ये कितना आ जाएगा फोर्टी फाइव और अपॉन में टू, टू से ये कट जाएगा फाइव टाइम, तो फाइव कॉमा फोर्टी फाइव और अपॉन में टू, ये इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो जो ये ब्लू फ्लैग था इसके जो कोड, इसके जो कोऑर्डिनेट्स आ चुके हैं वो कौन से हैं, five comma forty five upon two, forty five और अपॉन में टू, ये जो है इसका आंसर आ जाएगा। देखिए जो बी पॉइंट है, बी पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स हमारे पास हैं वो है five comma forty five upon two. तो जो बी पॉइंट का जो एक्स कोऑर्डिनेट है जो कि कितना है फाइव है, उससे ये मालूम हो रहा है कि जो बी पॉइंट है वो फिफ्थ लाइन में होगा। ये है, ये हमारे पास एक फिगर है जिसमें जो है पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी इस तरीके से लाइन बनी हुई है। तो जो बी पॉइंट आएगा वो पांचवी लाइन में आएगा, फिफ्थ लाइन में आएगा। और यहाँ से, यहाँ से जो इसकी डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी, forty five by two. Forty five by two को अगर हम डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव आएगा, ठीक है। और बी पॉइंट वही था जहाँ पर रश्मि ने जो है फ्लैग को पोस्ट किया था, ठीक। तो हम यहाँ पर इसका एग्जैक्ट आंसर लिख सकते हैं, she post her flag in fifth line, According to first coordinate of B and at a distance of 22.5 metre. और वो जो पांचवी लाइन में जब अपने फ्लैग को गाड़ेगी तो वो 22.5 मीटर की डिस्टेंस पर गाड़ेगी, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा।